नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारी एजुकेशन क्लास में, जिसका नाम है Technical Father और मैं हूं आपके साथ Deepak चौहान। तो आज का जो लेक्चर है, जो हमारा लेक्चर क्वेश्चन वाला आया था पार्ट वन में, उसके जो आंसर है आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि उनके जो आंसर है वो क्या रहने वाले हैं। और जो काफ़ी बच्चे हैं उन्होंने बहुत अच्छा आंसर वहाँ पर दिया है और सभी क्वेश्चन के मैक्सिमम हर बच्चे ने सभी क्वेश्चन के आंसर अच्छे से दिया है, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जिसमें उन्हें कुछ डाउट था। तो आज आपके जितने भी डाउट हैं वो आज आपके क्लियर हो जाएंगे। तो जो क्वेश्चन पेपर था वो एक बार आप देख लें, उसमें कौन-कौन से क्वेश्चन थे और उन्हें मैच करते चलें साथ के साथ। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, जितनी भी वीडियो हमारी आती है अगर उनके पीडीएफ नोट्स आप लोगों को चाहिए तो आप इस पर कॉन्टैक्ट करके हमसे वो ले भी सकते हो। तो चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। ये क्वेश्चन, अ, टेस्ट पेपर था आपके लिए कि कौन-कौन से क्वेश्चन थे और उनके क्या-क्या आंसर थे। तो आज ये आंसर वाली वीडियो है जिसमें आप लोगों को मैच कर लेना है कि आपने कौन सा आंसर दिया था और कहाँ पर आप लोगों की कन्फ्यूजन रह गई थी। पहला क्वेश्चन हमने देखा था कि मेल्ट टेम्परेचर हाई होने पर, अगर आपका मेल्ट टेम्परेचर हाई हो जाता है तो बैक प्रेशर को आप क्या करेंगे। तो इसमें हम क्या करेंगे, लो करेंगे। आंसर ये है। मैं साथ के साथ डिस्कस भी करता रहूँगा कि ऐसा क्यों है। जब हमारा मेल्ट टेम्परेचर हाई है, यानी कि हमारा जो बेल, बैरल है, बैरल का टेम्परेचर ज़्यादा हो चुका है, तो बैक प्रेशर कम हम इसलिए करते हैं क्योंकि बैक प्रेशर क्या करता है, बैक प्रेशर screw को अपनी जो पोजीशन होती है वहाँ पर जाकर उसे जाने से रोक देता है, रोकने की कोशिश करता है, रोक देता नहीं है, रोकने की कोशिश करता है। तो screw जितने ज़्यादा समय तक बैरल के अंदर घूमेगा तो वो क्या करता है, जो screw है और मटेरियल के बीच में एक फ्रिक्शन पैदा होता है, घर्षण पैदा होता है। और जब घर्षण पैदा होगा तो एक हीट पैदा होती है, हीट क्रिएट होती है, जिस हीट का हम नाम लेते हैं शियर हीट। तो ऑलरेडी यहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा था बैरल में, लेकिन जब हमने बैक प्रेशर बढ़ाया तो ये टेम्परेचर और बढ़ गया शियर हीट की वजह से। ठीक है, इसका आंसर क्या होगा, शियर हीट की वजह से वो ज़्यादा बढ़ गया और बढ़ने के कारण हमें क्या करना पड़ेगा, बैक प्रेशर लो करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शॉर्ट शॉर्ट। अगर आपका जो पार्ट है वो शॉर्ट शॉर्ट आ रहा है तो उसमें हम बैक प्रेशर क्यों कम करेंगे, क्योंकि अगर हमारा बैक प्रेशर ज़्यादा रहेगा, ठीक है, इसमें हम हाई करेंगे, लो नहीं करेंगे, इसमें हाई करेंगे। वो इसलिए करेंगे, अगर हमारे में हमने क्या कर दिया, हमने बैक प्रेशर कम कर दिया, तो कम करेगा तो जो screw है reffling के समय पे जल्दी से पीछे जाएगा। तो होता क्या है कि जो screw के आगे मटेरियल से स्टोर होना था अगले शॉट के लिए, वो स्टोर उतनी तरीके उस, उस डेंसिटी में नहीं होता जिस डेंसिटी में ज़्यादा बैक प्रेशर रखने के बाद होता है। तो जब यहाँ पर स्टोर हुआ मटेरियल कम रह जाएगा, वहाँ पर गैप बन जाएगा कम बैक प्रेशर की वजह से, तो जैसे ही वो मटेरियल मोल्ड के अंदर जाएगा तो वो कम ही जाएगा, जिसके कारण हमारा शॉर्ट पार्ट बन जाएगा। इसलिए हमें क्या करते हैं, अगर हमारा शॉर्ट पार्ट आ रहा है तो हम बैक प्रेशर को बढ़ा भी सकते हैं, जिसकी वजह से वो प्रॉब्लम दूर हो सकती है।
थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, प्रोडक्ट में फ्लैश आ रही हो तो इंजेक्शन प्रेशर क्या करेंगे, ठीक है, इंजेक्शन प्रेशर को क्या करेंगे, तो यहाँ पर क्या कर देंगे हम, लो कर देंगे, क्योंकि फ्लैश, सबसे पहले हमें फ्लैश को समझना पड़ेगा। फ्लैश क्या होती है, जब हमारा पार्ट मोल्ड से निकल कर आता है इंजेक्ट, अ, इजेक्शन होने के बाद में, तो उसमें जो एक्स्ट्रा मटेरियल कहीं पे, चाहे वो कॉर्नर में हो चाहे जहाँ पर भी आता हो, अगर वो एक्स्ट्रा मटेरियल हमारे पार्ट में ऐड होके आ रहा है तो उसे हम क्या बोलते हैं, फ्लैश बोलते हैं। तो हमें एक्स्ट्रा मटेरियल चाहिए नहीं चाहिए, क्योंकि हमें उसकी फिनिशिंग करनी पड़ेगी, तो फिनिशिंग चक्कू से, नाइफ से उसकी फिनिशिंग करेंगे तो टाइम ज़्यादा लगेगा, मैन पावर हमारी ज़्यादा यूज होगी। तो हम कोशिश करते हैं कि हमारा जो, अ, फ्लैश है वो ना आए। अगर मोल्ड की प्रॉब्लम से आ रहा है तो वो एक अलग चीज़ है, लेकिन अगर मोल्ड की प्रॉब्लम से नहीं आ रहा है, प्रोसेस की प्रॉब्लम से आ रहा है, तो वो नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो हम क्या कर देंगे, इंजेक्शन प्रेशर को कम कर देंगे ताकि हमारा जो मोल्ड है, मोल्ड में जो मटेरियल है वो कम पहुंचे, किसके कंपेयर में, फ्लैश के कंपेयर में, ठीक है। तो वो हमारा जो फ्लैश है वो प्रॉब्लम हमारी दूर हो जाएगी, इसलिए हम क्या करेंगे, इंजेक्शन प्रेशर को लो कर देंगे। मेल्ट टेम्परेचर हाई है तब screw की आरपीएम को हम क्या करेंगे, ठीक है। तो इसका आंसर जो सही आंसर है वो लो है, और क्यों है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। अगर हमारे बैरल का टेम्परेचर ज़्यादा है, ठीक है, और screw की आरपीएम क्या करती है, मैंने अभी बैक प्रेशर में बताया था, तो आरपीएम अगर हमारी ज़्यादा होगी तो घर्षण भी क्या होगा, ज़्यादा होगा, और जब घर्षण ज़्यादा होगा तो हीट पैदा होगी, हीट क्रिएट हो जाएगी, कौन सी, शियर हीट। और जब हीट क्रिएट होगी तो टेम्परेचर क्या हो जाएगा, पहले से ही ज़्यादा था, हाई था, और ये और बढ़ेगा। जब और बढ़ेगा तो हमें इसे क्या करना पड़ेगा, लो करना पड़ेगा। तो लो इसका राइट आंसर है। screw घूमते हुए पीछे नहीं आ रहा है तो screw की आरपीएम को हम क्या करेंगे, तो इसका आंसर क्या है, हाई करेंगे, ठीक है। जितनी धीरे धीरे, जितना स्लोली स्लोली हमारा जो screw है वो घूमता है तो वो उतने ही धीरे धीरे पीछे जाता है, ठीक। पीछे का मतलब reffling लेता है, यानी कि reffling टाइम हमारा क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो अगर हम आरपीएम को बढ़ा देंगे तो हमारा reffling टाइम कम हो जाएगा, screw जल्दी से पीछे आ जाएगा और हमारा जो टाइम है वो भी कम लगेगा, reffling टाइम। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हाई करना पड़ेगा। इसका आंसर है हाई। सिक्स नंबर का देखते हैं हम क्वेश्चन, प्रोडक्ट मोल्ड में चिपकता है तो mould temperature को हम क्या करेंगे, ठीक है। चिपकने के और भी बहुत सारे कारण होते हैं, ठीक है, एक ही नहीं होता, और भी होते हैं, लेकिन हमने जो कंपेयर में पूछा है वो mould temperature के कंपेयर में पूछा है। तो इसे हम क्या कर देंगे, लो कर देंगे। लो इसका सही आंसर है। क्यों? क्योंकि अगर वो मोल्ड में चिपक रहा है तो क्यों चिपक रहा है, क्योंकि वो जो है अभी सॉलिड फॉर्म में नहीं आ पाया है। और सॉलिड फॉर्म में कब आएगा, जब कूलिंग उसकी हो जाएगी, जब इन्वायरमेंट उसे कोल्ड मिलेगा तो ठंडा होगा जल्दी, क्योंकि टेम्परेचर के हिसाब से होता है। अब जब हमारा मोल्ड का टेम्परेचर पहले से ही ज़्यादा है तो मटेरियल उतना ही ठंडा होगा जितना हमारे मोल्ड का टेम्परेचर है। तो इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, मोल्ड के टेम्परेचर को कम करना पड़ेगा ताकि हमारा प्रोडक्ट आसानी से ठंडा हो जाए और वो जल्दी से, अ, इजेक्शन होकर बाहर आ जाए और cycle time हमारा कम लगे और प्रोडक्शन बढ़ सके।
सेवन नंबर देखते हैं, प्रोडक्ट शॉर्ट आ रहा है तो इंजेक्शन स्पीड को क्या करेंगे, ठीक है, तो इसे हाई कर देंगे, high is the right answer है इसका। क्यों है? क्योंकि इंजेक्शन जब होता है तो धीरे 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 मटेरियल कहाँ जाता है, मोल्ड के अंदर प्रवेश करता है। जब मोल्ड के अंदर जब हम जल्दी से इसे स्पीड से भर देंगे तो इसके अंदर जो प्रॉब्लम आ रही थी शॉर्ट पार्ट की वो अब नहीं आएगी, एक्स्ट्रा मटेरियल, ज़्यादा मटेरियल चला जाएगा, यानी कि उतना नहीं भेजना जिससे हमारी फ्लैश आए, लेकिन उतना कम भी नहीं भेजना जितना हमारी शॉर्ट आ जाए। तो इसलिए हमें स्पीड को क्या करना पड़ेगा, हाई करना पड़ेगा। तो हाई इसका क्या है, राइट आंसर है। एट क्वेश्चन देखते हैं, plastic material की डेंसिटी या घनत्व रूम टेम्परेचर पे processing temprature से होगी, तो इसका राइट आंसर क्या है, हाई है। अगर आपने हाई आंसर दिया है तो ये आप लोगों का बिल्कुल सही आंसर है, और अगर हाई नहीं दिया है या कन्फ्यूजन है तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। डेंसिटी की डेंसिटी पहले देखते हैं होती क्या है। डेंसिटी को हम जो डिनोट करते हैं वो D equal to M upon V, ठीक है। एम का मतलब यहाँ पर होता है मास से और वी का मतलब होता है वॉल्यूम से, और म-, अ, वी मतलब वॉल्यूम का मतलब आयतन, ठीक है। यानी कि ये फॉर्मूला ये कहने की कोशिश कर रहा है कि अगर जितनी कम जगह में, जितने कम आयतन में ज़्यादा मास आएगा तो डेंसिटी बढ़ेगी, ठीक है। कम जगह में अगर ज़्यादा मास आ जाएगा तो डेंसिटी बढ़ेगी, और अगर ज़्यादा जगह में कम मास आएगा तो डेंसिटी कम होगी। अब यहाँ पर देखते हैं, जब हम रूम टेम्परेचर पर मटेरियल को द-, अ, रखते हैं तो उसका क्या मिलता है हमें, ग्रैनुअल फॉर्म में मिलता है, दाने दाने मिलते हैं। तो यानी कि एक दाना जो है उसका जो मास है वो बहुत कम वॉल्यूम घेरे हुए है। अगर हम processing temprature पर चले जाएंगे तो processing temprature पर वो पिघल जाता है, मेल्ट होने के बाद में वो फैलता है, यानी कि वही दाना जो बहुत कम जगह घेर रहा था, आ, रूम, अ, टेम्परेचर पर, अब जैसे ही वो processing temprature पे चला गया तो अब वो वॉल्यूम उसका बढ़ जाएगा, यानी कि मास तो उतना ही है एक दाने के बराबर ही, ठीक है, लेकिन जैसे ही वो मेल्ट होने लगा तो उसका जो एरिया था वो बढ़ने लगा, वो फ्लो करने लगा, और जब फ्लो करेगा तो उसका आयतन बढ़ेगा, और हम जानते हैं कि जैसे ही आयतन बढ़ता है तो डेंसिटी अपने आप कम हो जाती है। तो इसका जो आंसर है वो हाई है, ठीक है, processing temprature से हाई होगी। हाइड्रोलिक वॉल्व, ठीक है, जब ये जब सही से काम नहीं करती है, अब सीधी सी बात है, जब वो सही से काम नहीं करेगी तो ऑयल प्रेशर क्या हो जाएगा, वो लो ही होगा, हाई तो होने से गया, वो लो ही होगा, ठीक है। तो ये आ-, आंसर इसका सही क्या है, लो। टेंथ नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से सबसे अधिक ट्रांसपेरेंट जो, आ, पारदर्शक मटेरियल होता है वो एक्रिलिक होता है, ठीक है, ये आंसर आप लोगों का सही है। इसके बाद में देखते हैं, अगर प्लास्टिक प्रोडक्ट में एयर बबल आ रहा है तो इंजेक्शन प्रेशर को क्या करेंगे, तो इसका जो आंसर है वो इंक्रीज है। इसका कारण ए-, एयर बबल एक डिफेक्ट होता है, मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। इसमें एक बुलबुले टाइप के आते हैं, पार्ट के अंदर आते हैं, और बुलबुले का मतलब होता है कि उसके अंदर एयर, एयर ट्रैप हो जाती है, जिसकी वजह से वहाँ पर बुलबुले बन जाते हैं।
Reffling टाइम cycle time का पार्ट होता है, ये मैंने क्वेश्चन पूछा था आप लोगों से, तो reffling टाइम cycle time का पार्ट नहीं होता है। अगर आपने नो आंसर दिया है तो आपका सही है, अगर आपने सही यस में दिया है तो आप लोगों का आंसर यहाँ पर गलत हो जाएगा। वो क्यों हो जाएगा? क्योंकि जो cycle time आता है, cycle time में सिक्स टाइम हम ऐड करते हैं। कौन कौन से? मोल्ड क्लोज टाइम इसी में आता है, इंजेक्शन टाइम इसी में आता है, होल्डिंग टाइम इसी में आता है, इसके बाद में कूलिंग टाइम इसी में आता है, और जैसे जैसे ही कूलिंग स्टार्ट होती है तभी reffling स्टार्ट हो जाती है। तो हम कूलिंग टाइम को ऐड करते हैं, reffling टाइम को छोड़ देते हैं। तो इसीलिए कभी भी reffling टाइम को cycle time में ऐड नहीं किया जाता है, ठीक है। इसके बाद में मोल्ड ओपन टाइम आ गया, उसके बाद में इजेक्शन टाइम आ गया, तो ये सारे टाइम मिलकर एक टाइम बनाते हैं, कौन सा? cycle time, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं thirteen, hydrolic clamping toggle clamping से होती है, तो ये महँगी होती है, ठीक है। इसका मेंटेनेंस भी ज़्यादा होता है क्योंकि आप ऑयल की वाल्व होती हैं, ऑयल प्रेशर होता है, ऑयल कम घटना बढ़ना घटना वो सारी चीज़ें होती रहती हैं, तो इसका जो मेंटेनेंस का खर्चा है वो ज़्यादा भी ज़्यादा होता है। लेकिन जो टोगल टाइप होती है उसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती है, इसलिए वो सस्ती पड़ती है। लेकिन एक लिमिट तक, लिमिट का मतलब एक अगर लिमिट तक हमें प्रेशर क्रिएट करना है, प्रो फोर्स लगाना है, क्लैंपिंग फोर्स, तो टोगल बेस्ट है। लेकिन उस लिमिट के ऊपर जाकर टोगल उतना अच्छा वर्क नहीं करती है, इसलिए जो ऊपर यूज की जाती हैं अधिक क्लैंपिंग फोर्स के लिए, वो हमारी कौन सी यूज की जाती है, hydrolic clamping यूज की जाती है, ठीक है। तो अगर आप भी hydrolic clamping या फिर टोगल टाइप क्लैंपिंग खरीदने की मशीन की बात सोच रहे हैं तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि लगभग 650 टनज तक आप टोगल यूज़ कर सकते हो। उससे ऊपर जब आप जाते हो तो टोगल वहाँ पर उतना अच्छा वर्क नहीं कर पाती है। नेक्स्ट देखते हैं, नोजल को बैरल में लगाने के लिए प्रयोग करते हैं तो वो एडोप्टर यूज़ करते हैं। फोर्टीन क्वेश्चन देखते हैं, screw टाइप इंजेक्शन मोल्डिंग की अपेक्षा plunger type injection moulding machine में प्रोडक्ट देर से बनता है, ठीक है, ये भी आंसर आपका है। और क्वालिटी जो होती है, जो screw टाइप है उसकी अच्छी होती है, क्योंकि ये screw क्या कर देता है, एक अच्छी तरीके से मिक्सिंग कर देता है पार्ट को, मटेरियल को। तो जब अच्छे से मिक्सिंग होगा तो वो अच्छे से ही पार्ट बनकर आएगा, उसकी क्वालिटी होगी वो प्लंजर से बहुत ज़्यादा अच्छी होगी। इसके बाद में मैंने डीडी की फुल फॉर्म मीनिंग पूछा था, तो इसकी जो फुल फॉर्म होती है वो डायरेक्ट ड्राइव होती है, ठीक है, मेंटेनेंस में आ जाता है। इसके बाद में सिक्सटीन क्वेश्चन हम देखते हैं, जीडी का मीनिंग पूछा था मैंने मशीन में, तो ये गियर ड्राइव होती है। तो ये कई बार एक नंबर में आप लोगों से किसी भी एग्जाम जो आप देते हो प्लास्टिक से रिलेटेड, मेंटेनेंस से रिलेटेड, वहाँ पर पूछ लिया जाता है एक नंबर ऑप्शन में, ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में।
सेवनटीन देखते हैं, रिवर्स टेपर नोजल का प्रयोग करने के लिए करते हैं, किस लिए करते हैं? तो ये druling को रोकने के लिए करते हैं। druling का मतलब होता है, अगर मैं HINDI में बोलूँ तो चूना। जब आप चूने का मतलब होता है कि जैसे ही आप किसी चीज़ को जलाओगे तो वो बूंद बूंद कर कर टपकती है, ठीक है, टपकना भी druling होता है। तो जैसे ही मटेरियल नोजल के रास्ते से गेट से नीचे की तरफ टपकने लगता है तो उसे ही बोलते हैं हम druling. तो उसे रोकने के लिए हम क्या यूज करते हैं, ये नोजल यूज करते हैं। एटीन क्वेश्चन देखते हैं, L L D P, L D P और पी पी में सबसे जो प्लास्टिक होता है वो हल्का कौन सा होता है? तो पी पी होता है। यहाँ पर आंसर आप लोगों ने सही आंसर दिया था। पीवीसी, नायलॉन और पीपी में सबसे जो पा-, पानी में तैरता है वो कौन तैरता है? तो पीपी तैरता है। सीधी सी बात है, क्यों तैरता है? क्योंकि इसकी जो डेंसिटी होती है वो वन से कम होती है। और जिस भी मैटर की, मैटर मतलब ठोस जो भी होगा, तो उसकी क्या जो भी पदार्थ होगा उसकी डेंसिटी अगर वन से कम है तो वो पानी में फ्लोटिंग, फ्लोटिंग करेगा, फ्लो करेगा, तैरेगा। और जिसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी तो वो पानी में डूब जाएंगे। पीवीसी की भी ज़्यादा होती है और नायलॉन की भी ज़्यादा होती है, इसलिए पानी में डूब जाते हैं। और पीपी जो होता है वो पानी में तैर जाता है। ट्वेंटी देखते हैं, कूलिंग टाइम अधिक होने से प्रोडक्ट क्रैक हो जाता है। अगर आपके प्रोडक्ट जो है वो क्रैक हो रहे हैं, टूट जा रहे हैं, तो आप लोगों का कूलिंग टाइम ज़्यादा हो सकता है, इसलिए आप उसे कम करें ताकि जो प्रॉब्लम आपकी क्रैक होने की आ रही है वो सही हो जाए। तो ये, ये आपका जो आंसर था वो येस में था, ठीक है। तो ये भी जो पीडीएफ आप लोगों के सामने आंसर वाली पीडीएफ है, क्वेश्चन वाली पीडीएफ है, अगर आप इसे लेना चाहते हो तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप करके हमसे ये रजिस्ट्रेशन कराकर सारी पीडीएफ ले भी सकते हो। और एक और इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए थी, उसमें नेक्स्ट video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि वो क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए। उसमें जो भी वीडियो आप लोगों को स्पेशल आती हैं वो वहाँ पर आप लोगों को मिला करेंगी। मैं नेक्स्ट video में उसे, अ, जो फीचर है, अ, Technical Father चैनल का, वो मैं आप लोगों को नेक्स्ट video में कोशिश करूंगा बताने की, ठीक है। तो आज की वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई है तो उसे लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जो आपके दोस्त हैं जो भी, अ, तैयारी कर रहे हैं या इंडस्ट्री में वर्क कर रहे हैं, आप उन्हें भी ये वीडियो शेयर ज़रूर कर दें ताकि उन्हें भी बेनिफिट हो सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।